नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर Algo Crab के वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त परवीन राणा और आज हम आपके लिए एक एक्साइटेड वीडियो लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन मार्केट के एक प्रमुख Algo Trading platform Algo Crab के बारे में। दोस्तों, क्या कभी आपने सोचा है कि कैसे आप अपने ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज को ऑटोमेट कर सकते हैं? कैसे आप इंडियन मार्केट में Algo Trading का उपयोग करके अपनी ट्रेडिंग को एक नया दिमाग और ताकत दे सकते हैं? अगर आपका जवाब हाँ है तो आप बिल्कुल ठीक वीडियो देख रहे हैं। Algo Crab है वो प्लेटफॉर्म जो आपको ये सब सुविधाएं प्रदान करता है। Algo Crab एक एडवांस Algo Trading platform है जो इंडियन मार्केट में काम करता है और आपको एक reliable, fast, user friendly environment प्रदान करता है। इस प्लेटफॉर्म का उद्देश्य है आपके ट्रेडिंग एक्सपीरियंस को और भी बेहतर बनाना और उसमें मदद करना। अब आप सोच रहे होंगे कि Algo Crab क्या अलग कर देता है दूसरे Algo Trading platforms के मुकाबले। वैसे तो इंडिया में काफ़ी सारे ब्रोकर्स हैं, लेकिन Algo Crab ने अपना नाम बनाया है क्योंकि Algo Crab specially Indian traders के लिए तैयार किया गया प्लेटफॉर्म है और इसमें बहुत सारे पॉपुलर इंडियन ब्रोकर्स को सपोर्ट करता है। इसके अलावा Algo Crab आपको एक wide range of technical indicators, customizable strategies, back testing tool और लाइव मार्केट डेटा प्रोवाइड करता है। ये आपको मार्केट के ट्रेंड्स और अपॉर्चुनिटी को समझने में मदद करता है, जिससे आप अपने ट्रेडिंग डिसीजंस को और भी ज़्यादा सही इन्फॉर्म तरीके से ले सकते हैं। Eagle Trading सिस्टम के बारे में भी हम बात करेंगे क्योंकि आज का वीडियो हमको Eagle Trading सिस्टम के बारे में बताना है। ये एक पावरफुल और high efficient price action strategy है जो कि Algo Crab platform में अवेलेबल है। Eagle Trading सिस्टम आपको रोबस्ट Algorithmic Trading Strategies के साथ इक्विप्ड करता है जो कि आपकी ट्रेडिंग रिटर्न को मैक्सिमाइज कर देता है। अगर आप एक ट्रेडर हैं और ट्रेडिंग को आ एक नए लेवल तक लेकर जाना चाहते हैं तो Algo Crab और Eagle Trading सिस्टम आपके लिए सोने की तरह है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि हम आपको Algo Crab के फीचर्स और बेनिफिट्स के बारे में प्रॉपर बता पाएँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हम आपको फ्यूचर में और अच्छे अच्छे वीडियोस दे सकें। और आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक और कमेंट भी कीजिएगा। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जो प्लेटफॉर्म अभी आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है Algo Crab platform. Algo Crab में मल्टी ब्रोकर्स हैं, यानी कि बहुत सारे ब्रोकर्स हैं जिनके साथ आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। अलग-अलग ब्रोकर्स के साथ ऑथेंटिकेशन का प्रोसेस अलग-अलग होता है, यानी कि Algo Trading करने का प्रोसेस अलग-अलग होता है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आपको इस्तेमाल करना है हमारे प्लेटफॉर्म को। अगर आपने कोई अभी तक अकाउंट नहीं खोला है तो आप हमारे प्लेटफॉर्म पर आकर अकाउंट खोल सकते हैं। उसके लिए आपको साइन अप पे जाना होगा। साइन अप पे जाने के बाद आपको अपनी डिटेल्स भरनी है और उसके बाद आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। आपको एक ओटीपी आएगा, उससे वेरीफाई करके आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा।
जब आपका अकाउंट सक्सेसफुली ओपन हो जाए तो आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आप अपनी डिटेल्स डालेंगे जो आपने रजिस्टर करते टाइम डाली थी। जैसे मेरे पास अपनी डिटेल है तो मैं यहाँ पर लॉगिन कर रहा हूँ। जैसे ही हम लॉगिन करते हैं हम डैशबोर्ड पर पहुंच जाते हैं। इस तरीके का डैशबोर्ड आपको दिखेगा। जब आप पहली बार रजिस्ट्रेशन करेंगे तो डैशबोर्ड पर आने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर आएगा। आपको उस डिस्क्लेमर में I agree करना होगा। उसके बाद डाइव इन का बटन आएगा, उसको क्लिक करने से आप डैशबोर्ड पर आ जाएंगे। पहली बार आने के बाद दूसरी बार जब भी कभी भी आप आएंगे, दूसरी तीसरी चौथी बार आपको इस तरीके की स्क्रीन दिखेगी। ठीक है, तो अब सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया कि हम Eagle Trading सिस्टम के बारे में बात कर रहे हैं, तो मैं आपको बताऊंगा कि आपको किस तरीके से इसको काम को करना होगा। सबसे पहला काम हमारे प्लेटफॉर्म पर आने के बाद होता है ब्रोकर को लिंक करना, क्योंकि आपका ट्रेड हमारे प्लेटफॉर्म से आपके ब्रोकर के अकाउंट में जाएगा, यानी कि आपके ट्रेडिंग अकाउंट में जाएगा। तो जब तक आप अपना ट्रेडिंग अकाउंट हमारे प्लेटफॉर्म के साथ लिंक नहीं करते तब तक आपका ट्रेड जाने का चांसेस नहीं है। और यहाँ पर आपको ऑथेंटिकेशन का टैब दिखेगा, उसमें आपको क्लिक करना है और उसके बाद टोकन लेना है। टोकन लेने के लिए आप किसी भी ब्रोकर को सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे हमारे प्लेटफॉर्म पर आप देखेंगे five Paisa, Aditya trading, Anand Rathi, Alice Blue, Angel broking, Basant, Choice, Composite S, Dhan, इस तरीके के अलग अलग ब्रोकर्स अवेलेबल हैं। इनमें से किसी भी ब्रोकर को आप सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने Angel broking को सिलेक्ट किया है और यहाँ पर मैंने अपनी क्रेडेंशियल्स भी डाली हुई हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको क्लाइंट आईडी डालना है, एम पिन जो आपको मोबाइल में मिलता है वो डालना है और टीओटीपी आपको गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप से डालना है। अगर आपको गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप और टीओटीपी के बारे में जानकारी नहीं है तो आप हमारे चैनल पर जाके वीडियो देख सकते हैं जिसमें हमने बताया है किस तरीके से आप टीओटीपी जनरेट कर सकते हैं। अगर आपके पास टीओटीपी है तो आप टीओटीपी डालकर अपडेट करेंगे और उसके बाद गेट एक्सेस टोकन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप गेट एक्सेस टोकन पे क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके का एक टोकन यहाँ पर मिल जाएगा। उसके बाद आप क्रॉस कंफर्मेशन करने के लिए वैलिडेट टोकन पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप वैलिडेट टोकन पे क्लिक करेंगे तो आपको टोकन इज़ वैलिड का मैसेज दिखाई देगा, जैसा कि अभी आपको बॉटम पे दिख रहा था। अगर आपको टोकन इज़ वैलिड का मैसेज दिखाई देता है, इसका मतलब ये है कि आपका टोकन वैलिड है और अब आपका ब्रोकर हमारे प्लेटफॉर्म के साथ लिंक हो चुका है। अब मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं दोस्तों कि ये काम आपको एवरीडे करना है आठ से नौ के बीच में। सुबह आठ बजे से लेके सुबह के नौ बजे से पहले आपको ये काम ज़रूर कर लेना है, क्योंकि ब्रोकर्स के जो टोकन होते हैं जो वो हमें प्रोवाइड किए जाते हैं, जैसे अभी जो लिंकिंग हमारी ब्रोकर की हुई है वो सिर्फ एक दिन के लिए काम करती है, अगले दिन आपको फिर से आने के बाद टोकन लेना बहुत ही अनिवार्य है। तो टोकन लेने का प्रोसेस करने के बाद आपको जाना होता है स्ट्रेटजी क्रिएशन में। तो स्ट्रेटजी क्रिएशन के लिए आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है कस्टमाइज स्ट्रेटजी और एक है ऑप्शन स्ट्रेटजीज। अगर आप एनएससी कैश या फ्यूचर में ट्रेड करते हैं तो आप कस्टमाइज स्ट्रेटजी पर जा सकते हैं। यहाँ पर आपको कस्टमाइज स्ट्रेटजी का सेक्शन मिलता है। अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो आपको ऑप्शन स्ट्रेटजीज पे जाना है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं ऑप्शन स्ट्रेटजीज से। तो सबसे पहले आपको ऑप्शन स्ट्रेटजीज के टैब में जाना है, उसके बाद आपको क्रिएट स्ट्रेटजी पे क्लिक करना है। यहाँ पर आप स्ट्रेटजी सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया Eagle Trading सिस्टम के बारे में ये वीडियो है। तो Eagle Trading सिस्टम आपने सिलेक्ट किया, उसके बाद आप सिंबल सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मुझे बैंक निफ्टी चाहिए तो मैंने बैंक निफ्टी सिलेक्ट किया। उसके बाद हमें एक्सपायरी डेट सिलेक्ट करनी है कॉन्ट्रैक्ट की। एक चीज़ मैं आपको इंपॉर्टेंटली बता दूं कि कुछ ब्रोकर्स में मंथली कॉन्ट्रैक्ट में एक्सपायरी डेट डालनी होती है, कुछ में नहीं डालनी होती है। अगर हम बात करें Angel broking की, तो Angel broking के अकाउंट में आपको ये डालना अनिवार्य है। उसके बाद आपको यहाँ पर मंथ सिलेक्ट करना है और ईयर ऑफ एक्सपायरी सिलेक्ट करना है। स्ट्रैटेजी क्योंकि इंट्राडे की है तो आपको एम आई एस सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद आप यहाँ पर स्टॉप लॉस और टारगेट डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर 25 पॉइंट का स्टॉप लॉस और 25 पॉइंट का टारगेट डाल रहा हूँ। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं दोस्तों आपको बताना चाहता हूँ कि जो 25 पॉइंट का स्टॉप लॉस और 25 पॉइंट का मैंने टारगेट डाला है, ये किस तरीके से काम करेगा। ये पहले हमारे प्लेटफॉर्म पर जब हम इस तरीके से स्टॉप लॉस या टारगेट लगाते थे तो वो निफ्टी या बैंक निफ्टी के हिसाब से काम करता था। यानी कि जब निफ्टी या बैंक निफ्टी में 25 पॉइंट का मूवमेंट आएगा तो आपका स्टॉप लॉस या टारगेट लग जाएगा, उस टाइम पर ऑप्शन का प्राइस चाहे कुछ भी हो। तो उस केस में कई बार ऑप्शन के प्राइसेस काफ़ी ऊपर या काफ़ी नीचे हो जाते थे, तो हमने इस चीज़ को अपग्रेड किया है। तो अभी के स्टेट पे दोस्तों क्या होता है कि जब आपका ट्रेड आता है तो जिस भी सिंबल में आपका ट्रेड आएगा उसी सिंबल में, पर्टिकुलर ऑप्शन के सिंबल में आपका 25 पॉइंट का स्टॉप लॉस और 25 पॉइंट का टारगेट काम करेगा। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, हम वन मिनट का टाइम फ्रेम सेट करते हैं क्योंकि हमको ट्रेड भी करके देखना है और हमारे पास मार्केट में ज़्यादा टाइम बचा नहीं है, 25 मिनट का टाइम बचा है। तो हम यहाँ पर इसको करते हैं three zero one P M to three zero six P M, और यहाँ पर क्योंकि स्क्वायर ऑफ टाइम भी हमें बढ़ाना पड़ेगा तो इसको हम कर देते थ्री थर्टी। तो अब हमने जी दोस्तों ये डिसाइड किया है कि तीन बज के एक मिनट से तीन बज के छः मिनट के बीच का हाई लो हम लोग कैप्चर करेंगे और कभी भी कैंडल जब इसका हाई या लो ब्रेक करने के बाद क्लोज होगी तो आपका ट्रेड होगा। लेवल्स भी हमको दिखते रहते हैं। अब जैसे मैं इसको कार्ड को सेव कर देता हूँ तो उस कार्ड को सेव करने से यहाँ पर आपको कार्ड दिखेगा। कार्ड में आपको स्टार्ट का बटन प्रेस करना है। अब हमने इसको स्टार्ट कर दिया है, तो अब हम यहाँ पर वेट करेंगे। हमको ये सिग्नल बताएगा, लेवल भी बताएगा किस लेवल के ऊपर कैंडल क्लोज होने पे बाय और किस लेवल के नीचे कैंडल क्लोज होने पे सेल करना है। तो उसके लिए हमको एक मिनट का वेट करना होगा क्योंकि तीन बज के छः मिनट अभी घड़ी में तीन बज के छः मिनट ही हो रहे हैं। जब तीन बज के सात मिनट होंगे तो अब ये जाकर अपने लेवल्स अपडेट करेगा।
एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस स्ट्रेटजी में और हमारे प्लेटफॉर्म की हर एक स्ट्रेटजी में एक चीज़ हमने डाली है और वो ये है कि ये जब बाय का सिग्नल आता है तो ये ऑप्शन बाइंग करता है और सेल के सिग्नल में भी ये ऑप्शन बाइंग करता है। इसका मतलब ये है कि जब बाय का सिग्नल आता है तो ये कॉल ऑप्शन में बाय करता है और जब सेल का सिग्नल आता है तो ये पुट ऑप्शन में बाइंग करता है। तो इसके लिए आपको ज़्यादा मार्जिन रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती, कम मार्जिन में ही आपका ट्रेड ऑटोमेटिकली हो जाता है। ठीक है, तो ये एक सुविधा हमारे प्लेटफॉर्म पर है। अगर आप ऑप्शन बाइंग करते हैं, ऑप्शन सेलिंग नहीं करते हैं, तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा कि आप हमारे प्लेटफॉर्म को यूज़ कर सकते हैं और ऑप्शन बाइंग के हिसाब से आपका ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसने हमें डिटेल दिखाया है, जिसमें कि ये हमें बाय की रेंज दिखा रहा है। बाय बोल रहा है कि 714 के ऊपर आपका बाय बनेगा अगर कैंडल क्लोज होता है, और सेल बनेगा 681 पे। और ये बता रहा है कि पिछला कैंडल जो क्लोज हुआ है, पीसीसी मतलब प्रीवियस कैंडल क्लोज, तो पिछली कैंडल जो है 43,700 पे बंद हुई है। तो अब कोई भी कैंडल अगली जब बनेगी और बंद होगी इस प्राइस के ऊपर, तब आपका ट्रेड एग्जीक्यूट हो जाएगा। और वो मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से एग्जीक्यूट होता है, क्योंकि एग्जीक्यूट होने के बाद मुझे आपको इसके बाकी के फीचर्स को भी बताना है। तो तब तक हम वेट करते हैं या फिर हम धीरे-धीरे बात करते रहते हैं, तब तक आपको सिग्नल भी मिल जाएगा और साथ ही साथ इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टाइम फ्रेम का ऑप्शन दिया है कि आपने कौन सा टाइम फ्रेम सेलेक्ट किया, वो आप कार्ड में देख सकते हैं। ट्रेड आप इंट्राडे कर रहे हैं पोजिशनल, ये भी आपको कार्ड में दिख जाता है। आपकी ट्रेड का स्क्वायर ऑफ टाइम क्या है वो आपको कार्ड में दिख जाता है। अब लास्ट सिग्नल आपका क्या है, वेटिंग पर है। जब आपका नया ट्रेड आएगा तो आपका ट्रेड होगा। उसके अलावा आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको बाय रेंज दिख रही है, यानी कि किस रेंज के ऊपर बाय करना है, 714 के ऊपर। सेल रेंज भी दिख रही है और आपको नीचे ये भी दिख रहा है कि प्रीवियस कैंडल क्लोज कब हुई। अभी देखिए आपको 700 के बाद अभी 711 दिखा रहा है। ठीक है, तीन बज के एक मिनट से तीन बज के छः मिनट का टाइम का हमने टाइम पीरियड लिया है कि जिसके हाई लो ब्रेक होने पर हम लोग ट्रेड करेंगे। तो ये इस तरीके से है, इसका पूरा डिस्क्रिप्शन स्टार्ट हमने किया हुआ है। अगर इसको हम स्टॉप करेंगे तो स्टॉप हो जाएगा। ये ग्रीन कलर का जो बटन है ये स्क्वायर ऑफ के लिए है। इसमें ये होता है दोस्तों कि जब आपकी कोई ट्रेड चल रही होती है और आपको उसे स्क्वायर ऑफ करना है तो आप ये वाला बटन प्रेस कर सकते हो। ये वाला बटन प्रेस करने से आपका ट्रेड ऑटोमेटिकली स्क्वायर ऑफ हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पर आपका ये चेंज होकर रनिंग आ गया। इसका मतलब प्रीवियस ट्रेड जो आपका था वो उस हिसाब से ऊपर या नीचे खुल गया। अब यहाँ पर कॉल की ट्रेड हुई है। यहाँ पर आप देख सकते हो कौ-, कौन सी कॉल आई है आपकी, 29 जनवरी 2023 43,700 की कॉल, जो कि 191 में आपकी हुई है। और आप यहाँ पर देख सकते हो कि स्टॉप लॉस आपका जो दे रखा है टारगेट है वो है 218 और स्टॉप लॉस है 168, यानी कि पर्टिकुलर ऑप्शन के हिसाब से ही आपका स्टॉप लॉस या टारगेट आया।
अब अगर हमें ये ट्रेड देखना है तो हम यहाँ पर जाके ट्रेड हिस्ट्री में देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एग्जीक्यूट हो गया, सक्सेसफुल दिखा रहा है और एक ऑर्डर आईडी दिखा रहा है हमको, ठीक है। वहीं पर अगर आप इसके सिग्नल्स को देखना चाहें तो यहाँ पर आप सिग्नल्स के सेक्शन में जा सकते हैं, जहाँ पर आप देखेंगे कि ये आपको कॉल दिखा रहा है और ये आपको दिखा रहा है कि कितने अभी ये कहाँ पर चल रही है, कितने पॉइंट्स का प्रॉफिट या लॉस आपको यहाँ पर हो रहा है, उसके बारे में ये जानकारी दे रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों आपका ट्रेड होता है। और मैं यहाँ पे बताता हूँ, ये ऑटोमेटिक ट्रेड करेगा, स्क्वायर ऑफ भी ऑटोमेटिक कर लेगा, सब कुछ अपने आप कर लेगा, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ एक बार टाइम फ्रेम वगैरह सिलेक्ट करने होते हैं और जैसे ही कोई कैंडल क्लोज होता है उस हाई या लो की कंडीशन के बीच में तो आपका ट्रेड हो जाता है। अब यहाँ पर मैं आपको दोबारा से कार्ड के बारे में बताता हूँ कि जिसमें आपको सबसे पहले स्ट्रेटजी सिलेक्ट करनी होती है, जो भी स्ट्रेटजी आपको सिलेक्ट करनी है। उसके बाद आपको ऑर्डर टाइप सिलेक्ट करना होता है, जैसे यहाँ पर ऑर्डर टाइप आपका आ रहा है। उसके बाद आपको क्वांटिटी, क्वांटिटी डिफ़ॉल्ट जो सिंगल क्वांटिटी होती है वो अपने आप आ जाती है, बाकी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। अगर आपको लिमिट ऑर्डर करना है तो आप इस तरीके से लिमिट ऑर्डर पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आपको ऑप्शन में गैप में ट्रेडिंग करना है, ओ टी एम है I T M करना है, तो आप O T M I T M के गैप भी डाल सकते हैं। तो जितना भी आप गैप डालेंगे उस गैप के हिसाब से आपका कॉल पुट में एट द मनी या out of the money trade हो जाएगा। स्टॉप लॉस टारगेट के ऑप्शन मैंने बताए थे कि मैंने 25 रखा है, आपको ऑफ भी करना है तो आप दोनों को ऑफ कर सकते हैं, ऑफ करके भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। उसमें ये होगा कि जब रेंज का लो ब्रेक होगा तो आपका सेल होगा और जब रेंज का हाई ब्रेक होगा तो आपका बाय होगा, ठीक है। इसके बाद टाइम फ्रेम का सेक्शन है, कितने मिनट के टाइम फ्रेम पे आपको चेक करना है, तो ये जितने भी मिनट का आप टाइम फ्रेम डालेंगे उतने ही इंटरवल पे हमारा जो प्लेटफॉर्म है वो चेक करता रहेगा कि आपका ट्रेड किस तरीके से बन रहा है और किस तरीके से आ, अगर आपका फाइव मिनट में अब आप रखेंगे तो हर पाँच मिनट बाद चेक करेगा, तीन मिनट रखेंगे तो हर तीन मिनट बाद चेक करेगा, वन मिनट रखेंगे तो हर एक मिनट बाद चेक करेगा। उस तरह से आप जो भी टाइम फ्रेम रखना चाहें रख सकते हैं। स्ट्रेटजी को आप इंट्राडे करना चाहते हैं या पोजिशनल, अगर आप पोजिशनल करना चाहते हैं पोजिशनल रख सकते हैं। अगर आप पोजिशनल रखेंगे तो हर दिन ये यही टाइम चूज़ करेगा जो आपका है। अगर आप इंट्राडे करते हैं तो भी यही टाइम चूज़ करेगा, लेकिन इंट्राडे में स्क्वायर ऑफ टाइम जो भी होगा वो स्क्वायर ऑफ टाइम आने के बाद आपकी सारी ट्रेड को क्लोज कर देगा। अगर आप इंट्राडे नहीं करते तो वो ट्रेड आपकी अगले दिन के लिए कैरी फॉरवर्ड हो जाएगी। तो इन शॉर्ट ये था सर इस स्ट्रैटेजी का डिस्क्रिप्शन, जिसमें कि मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आपको सिग्नल को लगाना है, किस तरीके से आपको स्टार्ट करना है और किस तरीके से आपको अपना ऑटोमेटिक ट्रेडिंग शुरू करना है। तो प्रोसेस बहुत ही आसान है। ऑथेंटिकेशन में जाके आपको अपना ट्रेडिंग अकाउंट लिंक करना है अपने ब्रोकर वाला, और उसके बाद आपको कार्ड में आके कार्ड क्रिएट कर लेना है। कार्ड क्रिएट करके उसको स्टार्ट कर देना है, बस आपका ट्रेड ऑटोमेटिकली होता रहेगा। तो इस तरीके से दोस्तों Eagle Trading सिस्टम काम करता है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा, अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और लाइक सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिएगा हमारे चैनल को और कमेंट करके हमें प्रोत्साहित कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading.